नमस्कार दोस्तों मैं अभिनो यूजीपी सतना यूट्यूब चैनल में आप सभी को स्वागत करता हूँ आज हम अपने विविध पोर्शन में हम क्या पढ़ने वाले हैं भारत में ब्रथम महिल आएं अब हमको आज से डेली बेसिस पे हर दिन 30 से 40 एस्टेटिक नाम याद रखने हैं ठीक है ना देखिए आज हम क्या शुरू करने वाले हैं भारत में ब्रथम महिल आएं ये वीडियो इसलिए सूट हो रहे हैं ताकि आप क्या कर पाएं चीजों को तुरंत याद कर पाएं एक बार वीडियो देखें तो आपको सारी चीजें क्या हो दिमाग में बैट जाएं मैंने धेल सारे नाम लिखके रखे हैं सारे महिलाओं के नाम है यहां नाम लिखा गया है भारत ने प्रथम महिलाएं विभिर्न प्रसास्निक पदोमिया खेल कूसे रिलेटड जो महिला प्रथम थी ठीके ना सबसे पहले जो बनी थी उनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं ठीके न तो देखते चलिए और ट्रिक के माध्यम समय आपके दिमाग में आटोमेटिक बैठा दूँगा इसमें न तो पेन उठाना भाई न तो कौपी लेके बैठना आप वीडियो देखो और चीजें याद कर ले जाओ डेली इसी समय पे हम आपको क्या करेंगे अब देखो भाई सबसे पहला नाम लिखा है प्रतिवा देवी पाटिल सब को पता है कौन है ये भारत की प्रतम महिला राष्ट्रपती है ये इंगलिस में बोलेंगे प्रेसिडेंट ठीक न तो भारत की फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ओफ इंडिया कौन है भाई प्रतिवा देवी सिंग पाटेल क्लियर हो गया अब आजाओ इंदरा गांधी में देखो कुछ सिंपल सिंपल लाहम होते हैं वो सभी को याद होते हैं इन जनरल ठीक न तो सारी चीजों पर फोकस करते हैं अभी मैंने 20 लिखे हैं हमको टोटल कितने याद रखने हैं 30 ठीक न चलिए समझते हैं इंदरा गांधी ने दो काम किये पहले तो ये क्या थी भाई भारत की पहली महिला PM है प्राइम मनिस्टर थी आ गया समझ में तो पहली महिला PM थी और इन्होंने क्या प्राप्त किया है भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला है आ गया समझ में ठीक तो पहली महिला तीनों ने क्या पाया था भारत रत्न ये चीज क्लियर हो गई भारत रत्न ये तो सबी को पता होता है दो नाम आजाओ भाई मीरा कुमार में कोई बताए मीरा कुमार कौन थी भाई ये थी लोगसभा speaker भारत की प्रत्थम महिला लोकसभा speaker clear है ठीक लोकसभा क्या थी speaker थी ठीक ये तीन नाम मैं मान के चलता हूँ आपको क्या हो गए याद हो गए आजाओ भाई देखो इसनेह लता स्रीवास्ताव अब नाम थोड़े कठिन होने चालू होगी अब बताओ कहा की लोकसभा की देखो कैसे याद रखोगे देखो महा सच्यू मतलब महान बनाना है किसी को ठीक तो जो महान बनेगा उसके अंदर क्या भरा होगा इसनेह भरा होगा ठीक तो इसनेह लता के अंदर भरा है इसनेह तो वो क्या बन गई नहीं है महान सच्यों बन गई है कहां कि लोकसभा तो भूलना लोगों के बीच महान है कौन जिसके अनदर इस्ने भरा है यहाद हो गया ठीक सारी चीजे मैं आप से पूछोंगा दुवारा तु आपके दिमार्ग में आटोमेटिक क्लिक कर जाएगा चलो, वी यस रमा देवी कौन है भाई ठीक कौन थी, यह है राजसभा की पहली महिला उपसभापती देखो कैसे याद रखोगे, रासे राजसभा, रासे रमा ठीक, तो राजसभा की पहली महिला क्या है महा सच्यों है, कभी मत भूलना देखो कैसे याद रखोगे, धियान रखना रमा रम गई राजसभा में, कैसे याद रखोगे जो रमा थी, वो रम गई कहां, राजसभा में तो आपको पता चल गया, वी यस रमा देवी राजसभा की पहली महिला क्या थी महासचु थी, छोटे-छोटे अच्रों में लिख रहा हूं ठीक समझ मी आ जाएग़ अब आ जाओ वायलेट अलवा, आपको लोक सभा की पहली महिला महासचु क्लियर हो गई, राज जबा की पहली महिला महासचु क्लियर हो गई अब आ जाओ भाई, छठबे नंबर पॉइंट पे क्या लिखा है violet अलवा ये कौन थी भाई तो ध्यान रखना ये थी राज्य सभा की पहली महिला उपसभापती कैसे याद रखोगे देखो कैसे याद रखोगी इनके नाम की अगर मैं थोड़ी देर के लिए डिवीजन कर दू तो देखो एक इंगलिस का सब दारा होगा वाई मतलब डबलू एच वाई लेट मतलब देरी वाई लेट अलवा थीक तो मैं एक कॉस्चन पूछ रहा हूँ वाई लेट अलवा अलवा एक लड़की थी तो मैंने उससे कॉस्चन किया तुम लेट क्यों हो गई सीधे सीधे तो violet alwa देखो ये जो थी alwa नाम की जो लड़की थी वो क्या बनना चाहती थी राज सभा की सभापती बनना चाहती थी लेकिन ये लेट हो गई तो सभापती ना बना के सभापती की सीड भर गई लेट होने के कारण तो अब इसको क्या बना दिया जाएगा उपसभापती बना दिया जाएगा उपसभापती तो क्लियर हो गई बाद राज सभा की पहली महिला उपसभापती कौन है वाइलेट अलवा तो वाइलेट अलवा जी क्लियर हो गया वाईलेट लेट हो गई इस कारण से क्या सभापती का पद ना मिलकर उपसभापती बनी कहा की राजसभा की उच्च सदन की आगया समझ में किज़े क्लियर हो गई तो मुझे तो नहीं लगता कि आपको 6 नाम नहीं आद हुए होंगे आपको तुरंति आद हो गए होंगे ठीक चलिए एक बार फिर से देख लो परदिवादी परटिल प्रेसिडेंट थी इंद्रा गांधी कौन थी भाई? प्राइम मिनिस्टर थी और क्या थी भाई? भारत रत्न प्रात किया थो उन्होंने सबसे पहले अब देख लो मीरा कुमारी मतलब महिलाओं में बात चल रही है केबल महिलाओं में पहली महिला है वो जो भारत रत्न पाई थी अब मीरा कुमार है लोकसभाई स्पीकर है तो सबको पता है इसने से भरे लोग महान होते हैं इसनले उन्हें महासचिय बना दिया जाता है छै नाम क्लियर हो गए अब आजाओ राधा बाई सुबा रायन देखो ये हैं पहली महिला सांसद ठीक आगया समझ में मेंबर आप पारलियमेंट बोलते हैं MP है ये पहली सांसद सांसद क्लियर हो गया देखो राधा भाई सुबार आयन देखो राधा जी बरसाने वाली उन्होंने क्या किया सांसदी का चुनाव लड़ा कहां से बरसाने से क्या याद रखोगे हमारी राधा जी थी मतलब क्रिश्न और राधा तो सुनाई होगा आप लोगोंने अभी क्रिण जन्माष्ट में खतम होई है तो बस उन्ही राधा जी की बात कर रहा हूँ राधा रानी आगया समझ में राधे राधे जो बोलते हैं तो राधे राधे कहां से सांसदी का चुनाव लड़ लिया उन्होंने बरसाने से आगया बरसाने की छोरी थी सांसदी का चुनाव भी कहां से लड़ा उन्होंने बरसाने से लड़ा याद हो गया भाई तो सेंटर में कौन बैठेगी, राज कुमारी बैठेगी, या तो ऐसे याद रख लो कि केंदर में क्या है, मेशा अमरित बरसता है, अगर कोई नेता है, एक option दिया जाए कि तुम भी धान सभा चले जाओ, एक option दिया जाए तुम लोग सभा चले जाओ, ठेके न, एक मतलब र काट लो भाई कैसे, याद तो रखना है, सुचेता करपलानी, ठेक, सुचेता करपलानी कौन है भाई, सीयम है, ध्यान लखना, जिसके ऊपर सीयम की करपा बरस गई, तो उसके सब काम बन जाने है, सरकारी नोकरी भी चुटकियों में लग जानी है, क्लियर हो गई बार, तो चेता करपलानी, सरोजनी नाइडू आजाओ भाई, ये नाम सभी को याद होता है, ठेक, सरोजनी नाइडू कौन थी भाई, पहली महिला राज्यपाल है, राज्यपाल, ठेक है न, आगया समझ में, ठेक, गवर्नर थी, आगया समझ में, अब आजाओ, ये नाम तो क्लियर हो बीबी, समझ में आई बात, मीरा साहिब फात्मा बीबी ये है, सुपरीम कोट, यानि उच्चतम नयायाले की पहली महिला नयायाधीस, मैंने केवल नयायाधीस सब्द का प्रयोग किया है, तो ध्यान रखना, बीबी होती है, हाई कमान, घर की, हाग है समझ में, जिसकी साधी ह बीबी होती हाई कमान, तो ये कहा जा सीधे सीधे, सुपरीम कोट, मतब सारे सुपरीम निने किसके होते हैं, घर में, बीबी के होते हैं, तो सुपरीम कोट की नयायाधीस कौन हो गई, बीबी हो गई, नयायाधीस, सुपरीम कोट की नयायाधीस का नाम नहीं लिए, ध्यान सेथ ठीक तो लीला सेथ एक नाम है लीला सेथ देखो सुप्रीम कोर्ट का तो काम हो गया अब आती बात हाई कोर्ट की ठीक है ना ध्यान रखना हाई कोर्ट में देखो लीला सेथ नाम से एक सब्दारा है लीला तो लीला ने अपनी लीला दिखानी चाही कहा सुप्रीम कोट में लेकि सुप्रीम कोट का पोस्ट भर गया था इसलिए वो नीचे वाले में थोड़ा आई मतलब हाई कोट में पहुँची हाई कोट में ये केबल नयाधिस नहीं बनी ये मुख्य नयाधिस बन गई क्या बन गई भाई मुख्य नयाधीस क्लियर हो गया अब आजाओ भाई अन्ना चांडी लीला दिखाओ हाई कोट के मुख्य नयाधीस का पदपाओ आगे समझ में बीबी सुप्रीम निरने लेती है घर में तो सुप्रीम कोट की क्या है नयाधीस हैं आगे समझ में ठीक अन्ना चांडी देखो चांडी से काली माता का रूप्या दा रहा होगा ठीक चांडी चामुंडा देवी यहाली फिलिंग आ रही है आपको कुछ नहीं करना है तो वो हमेशा हाथों में मूर्ति उनकी कैसी होती है सस्त्र लिए रहती है हाथ में ठीक तो ध रिक्तियाद करवाने के लिए तो आप क्या याद रखना है केबल सत्र नयायाधीस आगे समझ में तो भारत की प्रथम महिला सत्र नयायाधीस कौन है जल्दी से बताओ जो चांडी है चांडी सस्त्र धारण करेगी मतलब सत्र नयायाधीस बनेगी आगे समझ में रटलो भा UPSC की पहली महिला अध्यक्ष, आगया समझ में Union Public Service Commission की पहली महिला अध्यक्ष है, UPSC अध्यक्ष बोलते हैं, इनको पहली महिला अध्यक्ष है, UPSC की, ठीक, कैसे याद रखोगे तो ध्यान रखना, UPSC का कंडिडेट रोज कितने लोगों से मिलता है, million लोगों से मिलता है, 10,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 का चार्ज, ठीक, तो अन्ना हो गई जार्ज, ठीक है न, IAS प्रतम महिला IAS, किरनवेदी को तो कोई नहीं भूल सकता, दिल्ली विधान सबाद चुनाओ BJP की तरब से क्या थी भाई ये, ठीक, BJP की तरब से मुख मंत्रीपत की उम्मीदवार थी केजरीवाल ने हरा दिया, लेकिन सबसे पहले क्या थी ये, IPS थी, ठीक, इसलिए इनको चहरा बनाया गया था, ठीक तो क्या याद हो गया आपको, देश की पहली महिला IPS आफिसर कौन है किरनवेदी है, बचेंदरी पाल, ये तो किसी को नहीं भूलता सब को याद है, Everest में पहली बार कोई महिला जो Everest में चड़ी वो कौन है, बचेंदरी पाल है ठीक है ना, Everest में चड़ने वाली प्रथम भारती महिला Everest में चड़ने वाली पहली भारती महिला ठीक है ना, अब आ जाओ संतोस यादव, ठीक, देखो एक आदमी होता है एक बार Everest में चढ़ा उसको संतोस मिल गया लेकिन ये नाम जो है संतोस यादव इसको अपने नाम के अनरूप संतोस नहीं हुआ एक बार चढ़ा कहां Everest में इसको संतोस नहीं हुआ फिर एक बार और चढ़ गई तो पूरा संतोस मिल गया इनको किनको संतोस यादव को तो दो बार माउंट एवरेस्ट चड़ाए इन्होंने ठीक दो बार माउंट एवरेस्ट चड़ने वाली प्रथम भारती महिला कौन है संतोस यादव आजाओ आरती साहा कैसे नाम याद रखोगे हम उनकी आरती उतारेंगे ठीक जो इंगलिस चैनल पार करके कुछ लोग याद करना चाहें ठीक तो साहा का साहस हुआ उसने भारत का चैनल नहीं पार किया क्या पार कर दिया इंगलिस चैनल अरट वाने के लिए बोल रहा हूं ठीक ना आगया सवाल में ठीक भारत को कोई चैनल पार कर लेती चैनल वैसे तद देखो समझो मुद्दा क क्या है हमको याद रखना है मुझे हसी आ रही है ठीक आपको भी आही रही होगी यह सब पढ़के लेकिन आपके दिमाग में बैठ रहा है न यह चीज बस देखो आप ठीक है तो इंग्लिस चैनल पार करने में जिसके अंदर साहस होगा वही पार कर पाएगा तो आरती उतारो पहली महिला भारती नहें पहली भारती महिला बार्थास अंदर सातब्र 5 साघर पार करएगा इन्हों ठीक तैर कर पार करने वाली अब आजाओ भाई सुचेता कड़े थानकर बहुत अच्छा नाम ठीक अब देखो साथ प्रमुक्सागर बुला चौधरी क्लियर हो गया ठीक अब देखो सुचेता कड़े थानकर आई ठीक गोबी मरुस्थल या रेगिस्तान इन्होंने पार किया है ये भारत की पहली महिला है जिनोंने गोबी रेगिस्तान पार किया है रेगिस्तान ठीक या मरुस्थल बोल सकते हो पार करने वाली पहली महिला भारती महिला है कौन सुचेता कड़े थान कर कैसे आद रखोगे देखो भाई डेजर्ट पार करना है मतलब मरुस्थल या रेगिस्तान पार करना है अब इत्ती धूप है ठेक पानी भी खतम हो सकता है जाते जाते ठेक क्रॉस करना है अगर अब पूरा गोबी रेगिस्तान क्रॉस करना है तो बहुत कठिन परिष्रम चाहिए उसके लिए आप घर से क्या करोगे ठान कर निकलोगे क्या कहा मैंने ठान कर ऐसे नहीं चलेगा काम आपको ठानना पड़ेगा अगर क्या पार करना है गोबी रेगिस्तान तो सुचेता ने क्या कर लिया ठान लिया ठान कर कहां से निकली घर से निकली कहां की ओर गोबी रेगिस्तान की ओर clear हो गई बात तो यह हमारे थे बीस फैक्ट अब अगले दसनामों की चर्चा कर लेते हैं जल्दी से देखिए नीता अंबानी ठीक देखो भाई क्या है अंतर काम करेंगे जाके ठीक है ना मैरी लीला राओ देखो भाई कैसे याद हो जाएगा मैरी लीला राओ वाली भारत की ओर से क्या है पहली महिला है ठीक कि बहुत सारी लिला दिखाई मतलब यह दिखाई तब जा के किसका दरवाजा मिला इनको ओलम्पिक का दरवाजा ओलम्पिक के अंदर चली गई आगया समझ में तो आपको सबसे पहले बताए गए नीतामबानी ये तो क्लियर ही है ठेक बड़े लोग ये क्या बनी है अंतरराष्टी कमेटी की सदस्य है ठेक ना अंतरराष्टी ओलम्पिक कमेटी की ये क्या कर गई है ओलम्पिक खेलों में हिस्सा ले ली है आगया समझ में करणम मले स्वरी कौन है भाई ये भारत की ओर से प्रथम महिला है जिनोंने ओलम्पिक में कम से कम एक मिडल तो जीता अब वो भी कान स्थ पदक था आगया समझ में मतलब खाता खूलने वाली कौन है करणम मले स्वरी ठेके ना आगया समझ में कान सा पदक जीत लिया आगया समझ में ठीक तो भारत की ओर से ओलमपिक में पदक कोई भी पदक प्राप्त करने वाली कौन है भारती महिला है प्रथम कौन करणम मले स्वरी कोई पदक प्राप्त करने वाली कोई पदक प्राप्त करने वाली ठीके ना कहां से पदक जीता था लेकिन ये हिस्सा ली पदक नहीं जीत पाई मेरी लीला राव लेकिन करणम मले सुरी आए और उन्होंने खाता खोल दिया अब खाता खोल गया तो पदक पे पदक मिलेंगे भाई देखो कैसे साक्षी मलिक रियो उलम्पिक तो सभी को याद होगा हर टीवी में एक ही नाम साक्षी मलिक आगया समझ में तो कुछ नहीं करना है इन्होंने क्या जीता है भाई कान से पदक जीता है उलम्पिक में आगया समझ में ठेक कान से पदक तो महिला कुस्ती में ठीक है ना आगया समझ में महिला कुस्ती में कान से पदक जीता है इन्होंने clear हो गई बात कुछ नहीं करना है सीधे सीधे क्यायाद रखेंगे 2000 कौन से ओलम्पिक में ह otras रियो ओलम्पिक अब हुग था 2016 में आगेЯ समथ में चीजें clear हो रही है अब आजाईए साइना नहवाल कोई बताए इन्होंने क्या किया है इन्होंने क्या है ओलम्पिक बैट मिंटन प्रतिस परधा में पहला कान से पदक प्राप्त करने वाली भारती महिला बनी है ठीक है भारत की ओर से बैट मिंटन को लेकर पहला कान से पदक दिया है इन्होंने ओलम्पिक में ठीक है न ओलम्पिक में कान से पदक जीतने वाली प्रथम सेंट के नाम है इनको तो कम से कम याद रख सकते हो चलो इसके बाद आई सबसे जादा चर्चा में रहने वाली पीवी सिंधू इन्हों ने दो कार नामें किये सबसे पहला क्या किया बाई कौन बताएगा इन्होंने रज़त प्रदक जीता किसमें बैट मिंटन चैंपियंशि तो खुला यहां से और फिर यहां क्या आ गया भाई महिला की ओर से राजत पदक लाने वाली प्रथम महिला है पीवी सिंधु ओलंपिक में और वर्ल्ड बैट मिंटन चैंपियंशिप का खिताब अपने नाम किया है किनों ने पीवी सिंधु ने यह सबसे बड़ी इनकी उप गूलना भाई खेक और ने बहुत कर्म किया तब जाकर इनको क्या है ओलंपिक में नाम रोशन किया इन्होंने देखो एक वह होता है प्रतिश परदा होती है जीमनास्टिक की सबसे ज्यादा महिला At procurement इंहोंने ओलंपिक के जिमनास्टिक प्रतिस पर्धा के लिए क्वालिफाई किया था आज तक कोई क्वालिफाई ही नहीं कर पाया था इनके पहले महिला में ठेके ना तो जिमनास्टिक ठेक प्रतिस पर्धा में क्वालिफाई करने वाले प्रथम भारती महिला है प्रतिस परधा में ओलम्पिक प्रतिस परधा में क्वालिफाई किया इन्हों ने सीज़ें क्लियर हो गई लिख ले ना भाई मैंने बोल दिया है तो दीपा करमाकर बिल्कुल नहीं भूलना भाई जिमनाश्टिक प्रतियोगता लिए क्या है क्वालिफाई किया है देखो कुछ सेकंडो से रह गई ने तो कांस पदक मिल जाता चौथे पायदान पर थी अगर आपने रिजल्ट देखा होगा उलम्पिक का तो चलिए मिताली राज कोई में बूलना राज क्यों कर रही है क्योंकि ये क्या है सचिन तेंदु इन्होंने 100 विकट लेने का रिकांड बनाया सबसे पहले सबसे पहली महिला है क्रिकेट में जिन्होंने 100 विकट पूरे किये थे आग आगया समने Max 1-10 स ब्सुं बार्ति महिला क्यों डाईणा इदुलअ जिक कैसे आद रखोगे जब ये बॉलिंग करने जाती थी तो बॉल मुक्के बाजी में कान से पदक जीतने वाली प्रथम भारती महिला है, कान से पदक मुक्के बाजी में, मुक्के बाजी, ठीक, ये लगभग लगभग लोग कर चुके होते हैं बचपन में, मुक्के बाजी, मुक्के बाजी में कान से पदक, कहां भाई, ओलंपिक में, आ गई बात समझ में, ओलंपिक, चलिए मैं आपका लाइब टेस्ट ले रहा हूँ अप, इतने नाम क्लियर हो गए, चलो मैं सबसे पहले एक नाम बता रहा हूँ, आपसे पूछ रहा हूँ, यह सारे नाम तो आपको क्लियर हो गए, ठीक, डाइना सिंदु कलने में पहले मारा था, दीपा करमाकर, जिमनास्टिक प्रतिसपरधा क्वालिफाई करने वाली, भारत की और से पहली महिला है, ठीक, पीवी सिंदु, रजत पदक, ओलंपिक में सबसे, ठीक ना, अब यह आ गया फिर, बल्द बैट्मिंटन चैंपियंशिप का ख इन्होंने कोई पदक प्राप्त करने वाली क्या है, अब आजाओ मेरी लीला राओ में, ओलंपिक खेलों में कम से कम भाग ले लिया इन्होंने, यह क्या है, कमेटी की सदस्य बनी बैठी है, कौन हमारी नीतामानी, चलो, अब मैं पूछ रहा हूं, कमेंट करते जाना भाई मैं आपको मुश्किल से चार-चार सेकेंड का समय दूँगा, चलो मुझे कोई बता दो, इस नेलतर सी वास्तो कौन है, ठीक, इस नेलतर सी वास्तो, तो, अंसर मैं बताओ, देखें, लोकसभा की पहली महिला महा सच्यो, कौन है, इस नेलतर सी वास्तो, चलो, दूसरे तरी मुझे, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, वाइलेट अल्वा, वाईलेट अल्वा, लेट हो गई, सभपती नहीं बन पाए, उच्छ सदन की मतलब राज सभा की, तो क्या बना दिया गया, ओप सभपती बना दिया गया, इसी प्रकार चीज़ें क्लियर हो रही है, ठीक है, तो आप कुछ ना करें, ये सारी चीजे note down कर लें, आज की class मेंने आपको 30 facts बताएं हैं, देखो क्या था गलती से पिछले वाले 16 number मैंने आपको 2 बार लिख दिये थे, अगर आप देखे होंगे तो गलती से 16-16 लिख गया था, उसका कुछ मत मानिएगा, इसको बढ़ाते लाइएगा, ये 31 number का fact हो जाएगा, ठीक, तो महिलाओं का हमने देख लिया, भारत निपर्थम महिलाएं देख लिए, इसका आधा इससा भी हमने देखा, अगले वीडियो लेक्चर में इसको complete कर देंगे, बहुत से ऐसे नाम हैं जिनको जानना जरूरी है, तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं, ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सेयर करें, और सस्क्राइब करें, अगले वीडियो में सब चीजें पूछूँगा, तो बताना भाई, भन्यवाद,